नमस्कार, TV9 Rajasthan पर आज की INSIDE STORY के साथ मैं हूं भविष्य त्यागी। आरक्षण पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के विरोध में देश भर में भारत बंद का आह्वान किया गया था। आज भारत बंद के असर की जो तस्वीरें आई हैं उसमें इस भारत बंद के असर वाले प्रदेशों में Rajasthan भी अग्रिम पंक्ति में खड़ा दिखाई दिया। अलग-अलग जिलों से अलग-अलग तस्वीरें सामने आई। खैर, आज आपको इस INSIDE STORY में बताएंगे कि Rajasthan में इस भारत बंद का असर व्यापक क्यों रहा, इस भारत बंद पर Rajasthan की राजनीति पर इसका क्या असर होगा और इस भारत बंद के असर के चलते भील प्रदेश की मांग क्या फिर से जोर पकड़ने लगेगी। तो चलिए सबसे पहले आपको अलग-अलग जिलों से आई तस्वीरें दिखाते हैं। शुरुआत राजधानी जयपुर से, जहां भारत बंद का मिला-जुला असर दिखाई दिया। पुलिस के आला अधिकारियों ने शहर के अलग-अलग इलाकों में फ्लैग मार्च निकाला। जयपुर के ज्योतिनगर विधानसभा क्षेत्र, सचिवालय, अंबेडकर नगर सर्किल समेत कई इलाकों में एडिशनल फोर्सेस डिप्लॉय की गई थी ताकि इस भारत बंद की आड़ में कोई हिंसक गतिविधि न कर पाए। उधर जोधपुर के सोमेसर गांव में भारत बंद के दौरान बंद समर्थकों ने उत्पात भी मचाया। दुकानों और प्रतिष्ठानों को जबरदस्ती बंद कराया गया। इस दौरान उत्पातियों ने एक पकौड़े का ठेला लगाने वाले को घायल कर दिया। यहां प्रदर्शनकारियों ने गर्म तेल गिराकर पीड़ित के पैर को जला दिया। इसके खिलाफ ग्रामीण धरने पर भी बैठे और रो, रोड जाम भी किया। वहीं दूसरी तरफ चुरू में चुरू जिला मुख्यालय पर sc st समाज ने विरोध जताते हुए इंद्रमणि पार्क से रैली निकाली। भारत बंद के तहत अजमेर भी बंद रहा। स्कूलों और स्कूल बसों को इससे मुक्त रखा गया। इसके अलावा आवश्यक सेवाएं जिसमें मेडिकल स्टोर, चिकित्सा व्यवस्था, एम्बुलेंस, ऑटो रिक्शा, सिटी बसें आदि को बंद से मुक्त रखा गया। वहीं चित्तौड़गढ़ में पूरी तरह से बाजार बंद रहा। चित्तौड़गढ़ डिपो से चलने वाली रोडवेज बसों का संचालन भी पूरी तरह से बंद रखा गया, जिसके चलते यात्रियों को भी काफी परेशानियों का सामना करना पड़ा। बाड़मेर की बात की जाए तो यहां पर बंद के दौरान दलित संगठनों की तरफ से बाड़मेर के अंबेडकर सर्कल से जिला कलेक्टर कार्यालय तक जुलूस के माध्यम से राष्ट्रपति के नाम पहले जुलूस निकाला गया, फिर राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन सौंपा गया। वहीं जालौर की तस्वीरें भी आपको दिखाते हैं, जहां पर सभी जगहों के साथ साथ एसडीएम कार्यालय पर प्रदर्शन किया गया। जालौर जिला मुख्यालय पर धरना प्रदर्शन किया गया और जिला कलेक्टर को राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन सौंपा गया। तो इस तरह की कुछ तस्वीरें जो हैं पूरे प्रदेश से सामने आए। हर एक जिले में इस तरह के प्रदर्शन हुए। भारत बंद के तहत तमाम दुकानों प्रतिष्ठानों को बंद कराया गया, मार्च किए गए, प्रदर्शन किए गए और उसके बाद जिला कलेक्टर को राष्ट्रपति के नाम आरक्षण में वर्गीकरण के खिलाफ जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला था कि आरक्षण में sc st कम्युनिटी के आरक्षण में वर्गीकरण किया जाए, उसके खिलाफ एक ज्ञापन सौंपा गया।
Rajasthan में बाकी राज्यों के मुकाबले भारत बंद एक तरीके से कहा जाए तो ज्यादा प्रभावी नजर आया। दरअसल प्रदेश में भील प्रदेश की मांग को लेकर पहले ही एसटी समुदाय ये मांग जो है लगातार कर रहा है। बीते दिनों मानगढ़ में समाज के लोगों ने बड़ी संख्या में इकट्ठा होकर इस मांग को बुलंद किया था, लेकिन आरक्षण पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद sc st समुदाय के बीच नाराजगी और बढ़ रही है। चलिए समझाता हूं आपको कि आखिर इस नाराजगी की वजह क्या है और सुप्रीम कोर्ट के फैसले का विरोध क्यों हो रहा है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने 1 अगस्त 2024 को अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के आरक्षण के बारे में ऐतिहासिक फैसला सुनाते हुए कहा कि सरकार इन समुदाय के आरक्षण सीमा के भीतर अलग से वर्गीकरण यानी कि अलग से क्लासिफिकेशन कर सकती है। राज्य सरकार सरकारों को यह जो अधिकार है वो कोर्ट ने दे दिया। फैसला सुनाते वक्त यह सिफारिश भी की गई कि अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए आरक्षण में क्रीमी लेयर का प्रावधान होना चाहिए और यह दूसरे पिछड़ा वर्ग यानी कि जो अन्य अन्य पिछड़ा वर्ग जो समुदाय है, जो समाज है, जिसे ओबीसी भी कहा जाता है, उस वर्ग पर जो क्रीमी लेयर लागू है उसके लिए जो प्रावधान है उससे अलग होना चाहिए। यहां आपके मन में सवाल भी होगा कि आखिर ये क्रीमी लेयर का मतलब क्या है। दरअसल क्रीमी लेयर का मतलब उस वर्ग से है जो आर्थिक और सामाजिक रूप से प्रगति कर चुका है। इस श्रेणी में आने वाले लोगों को आरक्षण का लाभ नहीं मिलता। ओबीसी यानी अन्य पिछड़ा वर्ग के आरक्षण में यह नियम लागू है और इसके लिए मापदंड भी तय मापदंड भी हैं, प्रावधान बनाए गए हैं। सरकारी नौकरियों और शिक्षण संस्थानों में ओबीसी के लिए 27% आरक्षण है, लेकिन अगर किसी ओबीसी परिवार की सालाना आय 8 लाख रुपए से ज्यादा है तो उस परिवार के किसी लड़के या लड़की को आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा, यानी उसको गैर आरक्षित सीट से नौकरी या दाखिला लेना होगा। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि सरकार को ओबीसी की तरह अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए क्रीमी लेयर लागू करने के लिए कुछ मानदंड तय करने चाहिए। ओबीसी और अनुसूचित जनजाति के लिए मानदंड अलग-अलग हो सकते हैं, यानी कि जो एक तरीके से कहा जाए तो आर्थिक सीमा जो तय की गई, जो सालाना आय की सीमा ओबीसी वर्ग के लिए 8 लाख रुपए तय की गई है क्रीमी लेयर में आने के लिए, उससे अलग जो मापदंड है वो sc st के लिए लागू किए जा सकते हैं। उसका प्रावधान राज्य सरकारों पर सरकारों पर या सरकारों के विवेक पर सुप्रीम कोर्ट ने छोड़ा है। sc st वर्ग के आरक्षण में क्रीमी लेयर बनाने के फैसले ने राजनीति में भूचाल ला दिया। Rajasthan सरकार इस वर्ग के आरक्षण में नए सिरे से वर्गीकरण के जरिए sc st समाज की नाराजगी को मोल लेना नहीं चाहती, इसलिए भजनलाल सरकार केंद्र सरकार पर नजर गड़ाए बैठी है। हालांकि किरोड़ी लाल मीणा इस भारत बंद को बेतुका बता रहे हैं, क्या कह रहे हैं वो, जरा सुनिए।
देखो, ऐसा बेतुका भारत बंद कर रहे हैं। भारत बंद की कोई आवश्यकता नहीं है। भारत बंद करने वाले राजनीति रोटियां, राजनीतिक रोटियां सेकना चाहते हैं।
सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑब्जर्वेशन दिया कि क्रीमी लेयर लागू होनी चाहिए। क्रीमी लेयर सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑब्जर्वेशन दिया कि क्रीमी लेयर पर विचार किया जाना चाहिए, लागू होना चाहिए। आ, और उस पर कैबिनेट ने मना कर दिया। प्रधानमंत्री जी ने कैबिनेट मीटिंग बुलाई और ये मना कर दिया हम किसी प्रकार का क्रीमी लेयर लागू नहीं करेंगे। तो केवल राजनीतिक फायदे के लिए लोग बाग एस टी एस सी को गुमराह करना चाहते हैं, बहकाना चाहते हैं, देश में हिंसा फैलाना चाहते हैं, वो किसी भी तरह से उचित नहीं है।
जाहिर है Rajasthan की राजनीति में एक तरफ जाट बनाम राजपूत की लड़ाई बीजेपी को पहले ही कई चुनौतियां और दिक्कत दे चुकी है और इस अदावत से बीजेपी अभी खुद को पार नहीं लगा पाई। लोकसभा चुनाव में भी जाट बनाम राजपूत की अदावत का नतीजा हम सबने देखा है और इस अदावत ने बीजेपी को चुनावी तौर पर बड़ा परेशान किया। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद अनुसूचित जाति और जनजाति की नाराजगी मोल लेकर बीजेपी अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारने से बचती नजर आ रही है। हालांकि बीजेपी भले कंबल में मुंह ढककर यह समझने लगे कि उसे कोई देख नहीं रहा, लेकिन नजरें सभी की बीजेपी पर इसलिए गड़ी हुई हैं क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद बीजेपी बुरी फंसी है। दरअसल एससी एसटी समाज के भीतर ही इस मामले में दो फाड़ हो चुका है, यानी एससी एसटी समाज ही इस मामले पर दो गुटों में बढ़ गया है। समाज के एससी एसटी आरक्षण में क्रीमी लेयर लागू करने के विरोध के तहत भारत बंद एक वर्ग जो है समाज में कर रहा है, तो इसी समाज का एक तबका वो है जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले का समर्थन भी कर रहा है। दरअसल भारत बंद का आह्वान करने वाले और बंद का समर्थन करने वाले लोगों को सुप्रीम कोर्ट से ऐतराज है, सुप्रीम कोर्ट के फैसले से ऐतराज है। बंद का समर्थन करने वालों ने एससी एसटी आरक्षण व्यवस्था में वर्गीकरण का विरोध किया। उनका तर्क है कि इससे इससे जो है जातीय जो द्वेष है वो बढ़ेगा, आपस में टकराव की स्थिति बनेगी। बंद का समर्थन करने वालों का कहना है कि आरक्षण की जो व्यवस्था पहले से चली आ रही है वो यथावत लागू रहनी चाहिए। साथ ही मांग भी की गई कि केंद्र सरकार को एक विधेयक लाकर जनसंख्या के लिहाज से आरक्षण का दायरा बढ़ा देना चाहिए, क्योंकि 1971 के बाद जनसंख्या काफी बढ़ गई है लेकिन आरक्षण का कोटा नहीं बढ़ा है। ये तमाम मांग वो लोग कर रहे हैं, बात वो लोग कह रहे हैं जो एसटी एससी एसटी समुदाय में उस वर्ग में सुप्रीम कोर्ट के फैसले का विरोध कर रहे हैं।
वहीं sc st वर्ग की कई जातियों के प्रतिनिधियों ने भारत बंद का भी विरोध किया। उनको, उनका कहना है कि बंद का कोई तुक नहीं है। जयपुर में sc st संघर्ष समिति राजस्थान के बैनर तले वाल्मीकि समाज, नट समाज, बावरी समाज, कालबेलिया, कंजर समाज, धानका समाज और सपेरा समाज समेत 30 जातियों के प्रतिनिधि ने, प्रतिनिधि मंडल ने बीते दिन जुलूस के रूप में जयपुर कलेक्ट्रेट वो इकट्ठा होकर पहुंचे और बंद के खिलाफ ज्ञापन सौंपा। इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले का स्वागत किया और उपवर्गीकरण करने का, करने की मांग की है। उपवर्गीकरण नए नियम जो हैं sc st आरक्षण में लागू करने की मांग की। बंद का विरोध करने वाले इन प्रतिनिधियों का कहना है कि अभी चुनिंदा वर्ग और जातियों को ही आरक्षण का लाभ मिल रहा है और वंचित पिछड़ते जा रहे हैं। खैर, ऐसी स्थिति में जब sc st समाज ही सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर बढ़ता नजर आ रहा है तो बीजेपी के लिए यह आगे कुआँ और पीछे खाई वाली स्थिति है। बीजेपी सरकार अगर सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मानकर नए सिरे से कोटा विद इन कोटा के लिए क्लासिफिकेशन करती है तो भी sc st समाज का वर्ग नाराज होगा और अगर सुप्रीम कोर्ट के फैसले का को, सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है उसे सरकार कोई विधेयक लाकर पलटना चाहे तो भी sc st वर्ग में आने वाली उन तमाम उपजातियों के लोग विरोध पर उतर आएंगे जिनके लाभ को ध्यान में रखकर सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला सुनाया है। खैर, इस INSIDE STORY में आज इतना ही। आपको ये वीडियो और जानकारी कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। आप भी इस मसले पर कोई बात कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला हुआ है। अपनी बात, अपनी, अपना सवाल और अपनी राय कमेंट बॉक्स के जरिए आप हम तक पहुंचा सकते हैं। Rajasthan से जुड़ी और भी तमाम खबरों को सबसे पहले जानने के लिए सब्सक्राइब जरूर करें। TV9 Rajasthan। नमस्कार।